बहुत बहुत स्वागत है आज के adhyatm Aur Jyotish के विशेष और खास एपिसोड। हम बात कर रहे हैं चतुर्मुखी दीपक के लिए। जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया, हमने इसको धन दीपक का नाम भी दिया है। आखिर क्यों और कैसे यह चतुर्मुखी दीपक आपका धन दीपक बन सकता है? देखिए, पहले हम दीपक की इस विशेष चर्चा को समझें। इससे पहले हम ये देख लें कि हमारे जब दीप जलाते हैं, दीपदान करते हैं, दीप प्रज्वलित करते हैं, तो इसकी एक सनातन संस्कृति के अंदर एक विशेष महत्व है। दीप जलाने को हमारे यहाँ एक सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव माना जाता है। दीप जलाने का मतलब, दीप जलने का मतलब होता है कि अंधकार से मुक्ति, प्रकाश की ओर हमारा पथगमन। इसीलिए जब भी हमारे यहाँ नए काम की शुरुआत होती है उसको दीपक जला के किया जाता है। खासकर संध्या बेला में, प्रातःकालीन इन खास अवसरों पर दीप जलाने का एक विधान रखा गया है। लोग कहते हैं जोत बत्ती कर लो, दीपक जला लो। क्यों? क्योंकि एक नए समय का, एक नई ऊर्जा का, एक नई चीज का आगमन और उसके स्वागत सत्कार के लिए जहां हम उस चीज को करते हैं, शुभारंभ के लिए करते हैं, वहीं इसका एक यह भी मुख्य संकेत है। जब आपने देखा होगा खासकर घृत के दीपक की बात आती है तो गौ घृत के एक बूंद घृत के अंदर कई टन ऑक्सीजन को उत्पन्न करने की क्षमता होती है। इसलिए यज्ञ हवन में एक छोटा सा एक बूंद घी का भी कई टन ऊर्जा को जो है वह उत्पन्न करता है। इसलिए घृत का दीपक जलाना अत्यंत आवश्यक और महत्वपूर्ण माना गया। वह धनागम की और प्रसन्नता की ऊर्जा की, ऑक्सीजन को प्राप्त करने की, उसको उसके निर्माण करने के लिए एक विशेष एक साधन माना जाता है। लेकिन खासकर जब चतुर्मुखी दीपक की बात आती है तो यह खासकर तब आपने देखा होगा जब यज्ञादि कर्म होते हैं, कोई विशेष अनुष्ठान आपके यहाँ होता है, उस समय एक चतुर्मुखी दीपक का एक विधान आता है जिसको हम क्षेत्रपाल के निमित्त दीपक कहते हैं। हालांकि अमावस्या पर, संध्याकालीन पर, किसी शनिवार के दिन आप इस दीपक को इसके यज्ञों के अलावा भी आप प्रज्वलित करते हैं तो निश्चित रूप से यह आपके धन दीपक का कार्य करेगा। कैसे, थोड़ा इसको समझ लेते हैं। क्योंकि क्षेत्रपाल देवता यानी हमारे पूरे क्षेत्र के जो पालक कहे जाते हैं उनको क्षेत्रपाल कहा जाता है। शब्द सही इसका अर्थ उत्पन्न हो रहा है, इसकी अर्थ इसका समझ में आ रहा है। क्षेत्रपाल यानी क्षेत्र के पालक हैं, और जो पूरे भले क्षेत्र के पालक हों तो क्या उनको प्रसन्न करने से समृद्धि नहीं आएगी? निश्चित रूप से आएगी। उनकी प्रसन्नता हमारे लिए बहुत जरूरी है, इसलिए क्षेत्रपाल के निमित्त वह दीपक जलाना चाहिए। दूसरा एक विशेष महत्वपूर्ण, यही चतुर्मुखी दीपक बटुक भैरव जी के नाम का होता है। यही भगवान शिव के परम सेवक, मां शक्ति के परम सेवक, परम भक्त भैरव जी के लिए यह उनके निमित्त जला जाता है। जब मां शक्ति को, मां लक्ष्मी को, मां भगवती को, मां जगदम्बा को प्रसन्न करने के बाद, देवादिदेव महादेव को प्रसन्न करने की बात हो, तो उससे पूर्व उनके भक्तों को विशेषकर प्रसन्न करना चाहिए और वह किया भी जाता है। इसीलिए विशेष अनुष्ठान के अंदर उनके निमित्त एक चतुर्मुखी दीपक जलाने का विधान है, जो आपके जीवन से रोग, शोक, भय, क्रोध, तामसी वृत्तियों का हनन करने के साथ साथ सुख, समृद्धि, धन, वैभव, यश, वर्चस्व इसको प्राप्त करने में आपका सहयोग करती है। इसलिए हर व्यक्ति को अपने जीवन काल में कम से कम महीने में एक बार तो जरूर करना चाहिए। हो सकता है तो हफ्ते में भी कर सकते हैं और हफ्ते में 2 दिन मंगल या शनि को करें तो और बेहतरीन है। नहीं तो प्रत्येक अमावस्या को एक चतुर्मुखी दीपक पीपल के पेड़ पर जलाकर रखना चाहिए। ऐसी व्यवस्थाएं नहीं है तो आप उसे जलाकर अपने घर के छत में भी रख सकते हैं, खासकर वायव्य कोण में या ईशान कोण में, इन दोनों में आप रख सकते हैं। दक्षिण दिशा में भी अगर जगह है तो चल सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जलाकर इसको इन स्थानों पर रखें। अगर जला करके आसपास नदी है, जलाशय हैं तो वहां जाकर आप रखें तो और भी अच्छा है। पीपल का पेड़ अगर खासकर वहां पे है तो बहुत अच्छा है। ऐसे शुभ स्थानों में जाकर इस दीप को प्रज्वलित करके रखना चाहिए। कभी भी आप तीर्थों में जाते हैं, देवालयों में जाते हैं, द्विजालयों में जाते हैं, तो वहां भी चतुर्मुख दीप का एक दान जो है आपको समय अनुसार करना चाहिए। तो ये था आज चतुर्मुखी दीपक और धन दीपक की खास चर्चा। कैसे लगा आपको चर्चा? आप अपने इष्ट मित्रों के साथ शेयर जरूर करें और खुद भी इसको प्रैक्टिकल करें। हमें कमेंट बॉक्स में अपने अनुभव साझा करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अध्यात्म, ज्योतिष और रिलेटेड तमाम जानकारियां आपको ऐसे चैनल पर प्राप्त होती रहेंगी। धन्यवाद।